गाइस, Canon का 77D and latest camera 850D, ये दोनों one of the best camera option है Canon ब्रांड में 60,000 रुपीस के आसपास के बजट में, जिससे कंफ्यूजन ज़्यादा हो जाती है कि ये दोनों कैमरा में से कौन सा कैमरा बेस्ट है और हम इन दोनों में से कौन सा कैमरा खरीदें। तो आज की वीडियो में हम करेंगे इन दोनों कैमरास का डिटेल्ड कंपैरिजन और फिर डिसाइड करेंगे कि हमें इन दोनों कैमरास में से कौन सा कैमरा लेना चाहिए। सो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम साहिल है और मैं एक सर्टिफाइड प्रोफेशनल फोटोग्राफर हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए इस बटन को दबाकर और आप भी शामिल हो जाइए मेरे यूट्यूब परिवार में। तो आइए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। जानिए फोटोग्राफी और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy. तो सबसे पहले बात करते हैं दोनों कैमरास के ओवरऑल डिजाइन की, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर हम कोई कैमरा लेना चाहेंगे तो हम कैमरा डिजाइन को भी मद्देनजर में जरूर रखेंगे और हम वो कैमरा प्रेफर करेंगे जो स्पेसिफिकेशंस और टेक्नोलॉजी के साथ स्टाइलिश एंड प्रोफेशनल भी दिखे। तो 77D के डिज़ाइन की बात करें तो उसका डिज़ाइन सेम वैसा है जो हम 70D 80D series में देखते आ रहे हैं। एंड 850D की बात करें तो हमें इसके डिज़ाइन में काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखने को मिल जाते हैं। इस कैमरा में नए तरह के क्रिएटिव कंट्रोल्स और फैंसी बटन्स दिए गए हैं। एंड ओवरऑल डिज़ाइन की बात करूँ तो ज़्यादा स्टाइलिश एंड अट्रैक्टिव कैमरा है Canon 850D 77D के कंपैरिजन से। दोनों cameras लाइट वेट DSLR हैं। इसके अलावा अगर हम बैटरी बैकअप की बात करें तो Canon 850D में हम फुल बैटरी चार्ज करने के बाद मैक्सिमम 800 शॉट्स क्लिक कर सकते हैं। एंड 77D के बैटरी बैकअप की बात करें तो उसे हम फुल चार्ज करने के बाद मैक्सिमम 600 शॉट्स क्लिक कर सकते हैं। तो 200 शॉट्स का बैटरी बैकअप ज्यादा है Canon 850D में। इमेज प्रोसेसर में भी फर्क देखने को मिल जाता है दोनों कैमराज में, जिसमें 77D में लगाया गया है डिजिक 7 प्रोसेसर एंड 850D में हमें मिल जाता है ब्रांड न्यू डिजिक 8 प्रोसेसर, जिससे ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस में फर्क पड़ता है। तो 850D की कैमरा परफॉर्मेंस प्रोसेसर के मामले में ज़्यादा बेटर है। अब बात करते हैं कि इन दोनों कैमरा में से ज़्यादा बढ़िया कौन सा कैमरा है फोटोग्राफी पर्पस के लिए। तो दोनों कैमराज में मेगापिक्सल्स ऑलमोस्ट सेम है। 77D में हमें 24.2 मेगापिक्सल्स मिलते हैं एंड 850D की बात करें तो उसमें हमें 24.1 मेगापिक्सल मिलते हैं। ISO power भी दोनों कैमरास की सेम है, 100 से लेके 25,600 तक बूस्ट कर सकते हैं। बट 850D में कुछ कंडीशन है ISO को लेके, स्पेशली वीडियो शूटिंग में, तो उस बारे में भी मैं बात करूंगा जब हम वीडियो शूट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे। फोकसिंग के लिए गाइस दोनों cameras में 45 क्रॉस टाइप फोकस पॉइंट देखने को मिल जाते हैं व्यू फाइंडर से शूट करने पर। एंड अगर हम लाइव व्यू यानी एलसीडी स्क्रीन पर देखकर शूट करने की बात करें तो 850D आगे निकल जाता है, जिसमें 3900 के आसपास फोकस पॉइंट्स दिए गए हैं, जिससे 850D में हमें फोकस करने की स्पीड ज़्यादा फास्ट एंड एक्यूरेट मिल जाती है 77D के कंपैरिजन में। हाई स्पीड शूटिंग जो सबसे ज़्यादा काम आती है फास्ट मूविंग सब्जेक्ट को शूट करने में, तो उस तरह की फोटोग्राफी के लिए 77D में हमें मैक्सिमम 6 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड मिलती है एंड 850D में हमें मैक्सिमम 7 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड मिलती है। तो कुछ खास फर्क हाई स्पीड शूटिंग में नहीं मिलता इन दोनों cameras में। एंड गाइज अगर आपको frames per second in photography और वीडियो शूट आपको बिल्कुल भी नहीं पता कि ये क्या होता है, तो मैंने उस टॉपिक पर भी वीडियो बनाई हुई है जो आप जरूर जाके देखें और जानें कि Frames per second क्यों इंपॉर्टेंट है कैमरा में। उस टॉपिक पर जो मैंने वीडियो बनाई है उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में और आई कार्ड पर लगा दिया है। अब बात करते हैं कुछ मेजर इंप्रूवमेंट की जो 850D में हमें मिल जाती है, वो है व्यू फाइंडर। व्यू फाइंडर में अब हमें 850D camera में टाइम लैग बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलेगा। गाइस जब हम कैमरा में व्यू फाइंडर से कोई भी इमेज देखते हैं तो वो पहले लेंस से होकर सेंसर पर जाती है और उसके बाद हमें व्यू फाइंडर में दिखाई देती है। तो 850D में ये प्रोसेस काफ़ी फास्ट है, जिससे हमें व्यू फाइंडर से शूट करने पर हर मोमेंट लाइव की तरह देख पाते हैं जो रियलिटी में एक्शन हो रहा है और हम जो व्यू फाइंडर से देख रहे हैं उसके टाइम में बिल्कुल भी गैप नहीं होता। स्पेशली जब हम बहुत फास्ट मूविंग सब्जेक्ट को शूट करते हैं, जैसे दौड़ती हुई कार या फिर बाइक या फिर हॉर्सेस हो गए, तो इस तरह की फोटोग्राफी जब हम करते हैं तब ये फीचर बहुत काम आता है, क्योंकि उस सब्जेक्ट की तेज रफ्तार को फटाफट कैमरे को व्यू फाइंडर में दिखाना एक बहुत बड़ा चुनौती का कार्य होता है एक कैमरा का। तो गाइज ये सब तो है फोटोग्राफी स्पेसिफिकेशन का कंपैरिजन। अब बात करते हैं वीडियो शूट करने के लिए हमें क्या-क्या फर्क मिलते हैं इन दोनों cameras में। तो 77D and 850D में सबसे बड़ा फर्क है वीडियो रेजोल्यूशन का। 77D में हम maximum full HD video 60 frame per second पर शूट कर सकते हैं एंड 850D में हम 4K video without any crop हम शूट कर सकते हैं एंड इसके अलावा फुल HD video 60 frame पर सेकंड पर शूट भी कर सकते हैं। तो वीडियो रेजोल्यूशन में 850D आगे निकल जाता है, क्योंकि 2020 के अकॉर्डिंग कैमरा में 4K video resolution पर शूट करने का फीचर होना लाजमी है, क्योंकि आप आने वाले 3-4 साल में वीडियो शूटिंग पर्पस के पॉइंट ऑफ व्यू से फ्यूचर प्रूफ रहें और आपको आने वाले कुछ सालों तक कैमरा अपग्रेड करने की जरूरत ना पड़े। इसके अलावा फोकसिंग भी 850D की फास्ट है, जिसमें हमें आई एंड फेस डिटेक्शन जैसा फीचर मिल जाता है, जो सबसे ज़्यादा काम आता है पोर्ट्रेट शूट में। बट गाइस 850D में 4K video एक शर्त पर शूट होती है, वो है ISO power की लिमिटेशन। 850D camera में 4K video mode पर शूट करते वक्त आप ISO maximum 6400 तक ही बूस्ट कर सकते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, सिर्फ 6400 तक ही लिमिट कर रखा है 4K video shoot करने पर। अगर ऐसी सिचुएशन है जहां आपको इससे ज़्यादा ISO boost करना पड़ रहा है तो आपको वीडियो 4K video की बजाय फुल HD resolution में रिकॉर्ड करनी पड़ेगी, तब जाके 6400 से ज़्यादा ISO आप बूस्ट कर पाएंगे 850D camera में। बट गाइज अगर मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो 6400 काफ़ी हो जाता है वीडियो शूट करने के लिए, क्योंकि जितना ISO हम बूस्ट करते हैं उतनी ज़्यादा नॉइज़ या फिर जिसे हम ग्रेन्स भी कहते हैं वो आने शुरू हो जाते हैं हमारी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ में। तो ओवरऑल 850D की स्पेसिफिकेशन ज़्यादा बेटर है 77D से, चाहे वो वीडियो रेजोल्यूशन की बात हो या फिर फोकसिंग की। अब बात करते हैं इन दोनों में से ओवरऑल कौन सा कैमरा बेस्ट है और हमें कौन सा कैमरा लेना चाहिए। तो गाइस दोनों में फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ज़्यादा फर्क नहीं है दोनों कैमराज में, ऑलमोस्ट मिलती जुलती स्पेसिफिकेशंस हैं दोनों कैमरास की, बट कुछ कुछ फीचर्स हैं जो ज़्यादा बेटर है 850D के 77D से, जैसे कि eye and face detection and ज़्यादा ऑटो फोकस पॉइंट्स भी हमें लाइव व्यू पर मिलते हैं 850D में। डिज़ाइन एंड बैटरी बैकअप भी ज़्यादा अच्छा है Canon 850D का, क्योंकि गाइस 200 शॉट से काफ़ी फर्क आ जाता है बैटरी परफॉर्मेंस में। स्पेशली गाइस अगर आप इवेंट शूट करते हैं या फिर वेडिंग शूट करते हैं तो 850D से आप ज़्यादा इवेंट कवर कर सकते हैं अच्छी बैटरी बैकअप होने की वजह से। एंड सेकंड थिंग गाइस 850D में डिजिक 8 प्रोसेसर होने की वजह से कहीं ना कहीं image quality and overall result में फ़र्क आ ही जाता है। तो जो इमेज क्वालिटी है 850D की वो थोड़ी बहुत बेटर हो सकती है 77D से। एंड वीडियो शूट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, जैसे कि मैंने आपको बताया नो डाउट 850D काफी बेटर है 77D से, क्योंकि 4K video shoot करने का ऑप्शन और फास्ट फोकसिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है वीडियो शूट में। तो 77D के ओवरऑल फीचर्स कम है 850D के कंपैरिजन में। तो गाइस प्राइस को मद्देनजर में रखते हुए अब सवाल ये आता है कि इन दोनों में से कौन सा कैमरा खरीदे, क्योंकि कैनन इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी तक 850D का प्राइस मेंशन नहीं किया गया है, बट मार्केट में एक्सपेक्टेड प्राइस इसका 50,000 से 60,000 के बीच में या थोड़ा बहुत अप हो सकता है। तो गाइज अगर 850D कुछ दिन बाद इंडिया में प्रॉपर लॉन्च होने पर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज या इसके थोड़े आसपास के बजट में लॉन्च होता है तो हो सकता है 77D के कंपनी प्राइस कम कर दे। तो गाइज मैं ये रिकमेंड करूंगा कि अगर 77D and 850D में मिनिमम 10 से पंद्रह हजार का फर्क आता है, आपको 77D दस पंद्रह हजार रुपए सस्ता मिलता है मार्केट में और आपका कैमरा खरीदने का मोटिव 77D से सोल्व हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, आप नॉर्मल यूज के लिए कैमरा लेना चाहते हैं और आपको 4K video shoot करने से कोई मतलब नहीं है, तो आप 77D ले सकते हैं 2020 में, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर हमें दोनों कैमराज में ज़्यादा प्राइस का डिफरेंस नहीं मिलता एंड आप चाहते हैं कि आपका कैमरा फोटो एंड वीडियो दोनों तरह के काम में बेस्ट हो विद लेटेस्ट फीचर 60,000 रुपीस के आसपास में, तो 850D एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो I hope guys आपको इन दोनों कैमराज में फर्क पता लग गया होगा। इन केस अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। एंड गाइज आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, क्योंकि आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत कीमती हैं और आप सभी के वीडियो पर लाइक और कमेंट से मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो गाइज अपना कीमती वक्त में से 2 सेकंड निकाल कर इस वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं। So thanks for watching guys, आप सभी अपना ख्याल रखें।